Hello Rohan, welcome to electrical engineering MCQs. एक आपके लिए काफ़ी इंटरेस्टिंग और इंपॉर्टेंट अपडेट आप सभी के सामने लेके आए हो गाइस। अपकमिंग RRB JE का रिक्रूटमेंट, उसका शॉर्ट नोटिस जो है हमने कुछ ही दिन पहले आपको चैनल के अपडेट के माध्यम से आपको मैंने बताया था गाइस, उसी का फुल डिटेल सेंट्रलाइज नोटिफिकेशन आज आरआरबी के वेबसाइट पे आउट हो चुका है। इसका जो सेंट्रलाइज एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ जो है थ्री ट्वेंटी फोर, इस अपडेट को ही आपको ध्यान में रखना रहेगा। जो भी आपकी RRB JE की रिक्रूटमेंट रहेंगी उसके बारे में जो भी अपडेट्स रहेंगे आप इस नोटिफिकेशन नंबर थ्री ट्वेंटी फोर इसको आप कंसिडर करके आपको आने वाले जो भी अपडेट्स रहेंगे वो आपको ध्यान में रखने रहेंगे। अब देखिए, मैं आपको ये कंप्लीट जो डिटेल नोटिफिकेशन आप, आपका आउट आपका जो आउट हो चुका है regarding the upcoming RRB JE, इसका सेंट्रलाइज डिटेल नोटिफिकेशन हम लोग पढ़ने वाले हैं। एक एक की पॉइंट हम लोग इसके अंदर हम लोग पढ़ने वाले हैं गाइस। लेकिन बिफोर स्टार्टिंग आउट मैं आपको एक चीज़ बताना चाहता हूँ, अगर आप इंटरेस्टेड हो RRB JE के लिए, अगर आप अप्लीकेबल हो और आप इसके लिए तैयारी करना चाहते हो तो गाइस आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो और नोटिफिकेशन बेल को क्लिक करके ऑल पे क्लिक कीजिएगा, सो that जो आपको टाइम टू टाइम अपडेट जो है हर बार वो मिलता रहे। अभी आप इस नोटिफिकेशन में क्या क्या इंपॉर्टेंट चीज़ें है, क्या चीज़ें आपको ध्यान में रखनी रहेंगी, क्या एज रिलैक्सेशन आपको मिल चुका है, इसमें थ्री इयर्स का एज रिलैक्सेशन आपको मिल चुका है। अभी थर्टी सिक्स ईयर्स तक भी एस्पिरेंट जो है इसके अंदर फॉर्म फिल कर सकते हैं। इसके बारे में भी मैं जानकारी बताने वाला हूँ। ये कंप्लीट एक नोटिफिकेशन है गाइस। इसके पहले का जो आपका नोटिफिकेशन था वो आपका सिर्फ शॉर्ट नोटिफिकेशन था। सेशन के एंड तक बने रहिएगा गाइस, सो that आपके जो इंपॉर्टेंट अपडेट्स है आपको टाइम टू टाइम मैं आपको की पॉइंट्स के माध्यम से बताने वाला हूँ गाइस। ठीक है, आप यहाँ पे देख पा रहे हो, यहाँ पे detail centralised employment notice CEN number three twenty twenty four, ये है for the recruitment of junior engineer, depot material superintendent, chemical and metallurgical assistant, chemical supervisor research and metallurgical supervisor research. ठीक है, ये आपका फर्स्ट पेज है। ठीक है, इसके बाद में आपको देखने को मिलता है यहाँ पे जो सेंट्रलाइज नोटिफिकेशन। अब देखिए इस चैनल को देख रहे हुए जो एस्पिरेंट्स है ये सबसे ज़्यादा मेनली इंटरेस्टेड होंगे आपके जूनियर इंजीनियर के एग्जामिनेशन के लिए। मैं आपको उसी के लिए बारे में बताने वाला हूँ गाइस। देखिएगा, सबसे पहले तो मेजर जो की पॉइंट्स है मैं आपको हाईलाइट करके रख देता हूँ, वो आपको ध्यान में रखने रहेंगे। ठीक है, जैसे कि इस नोटिफिकेशन का जो ओपनिंग डेट है वो थर्टीएथ ऑफ जुलाई ट्वेंटी ट्वेंटी फोर है। क्लियर है, यहाँ तक आपको समझ है, ये समझ आ चुका। इसके बाद इसका जो क्लोजिंग डेट है ये अगस्त में रहेगा। ठीक है, कौन सी डेट को, ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ अगस्त रात में बारह बजे तक आप इसका फॉर्म फिल कर सकते हैं। रिकमेंडेशन यही रहेगा आज से जो है थर्टीथ से अगस्त के, ठीक है, पाँच से छः तारीख तक आप इसको कंप्लीटली फॉर्म को अच्छी तरीके से पढ़ लो। ठीक है, इसके बाद में अप टू टेन तारीख तक आपको उसका फॉर्म फिलअप कर देना है। ठीक है, अभी आपको जल्दबाजी बिल्कुल नहीं करनी है। जैसे तीस तारीख को फॉर्म आता है उसी दूस, उसके दूसरे दिन ही आपने फॉर्म फिल कर दिया। थोड़ा सा आप इसको एक्सप्लेन लीजिएगा, क्या क्या की पॉइंट्स आपको ध्यान में रखने रहेंगे, क्या मेडिकल स्टैंडर्ड्स है, इन सारी बातों को ही कंसिडर करते आपको उसको फॉर्म फिल करना है। ठीक है, तो ये बात आपका फर्स्ट पॉइंट हो चुका है कि आपकी जो ओपनिंग डेट रहेगी तीस जुलाई से लेके twenty ninth of July twenty ninth of August twenty twenty four तक रहने वाला है। एक महीने का कंप्लीट आपको इसका ड्यूरेशन मिल चुका है। क्लियर है।
कुछ मॉडिफिकेशंस के लिए भी आप इन्होंने विंडो ओपन किया, इसको आपको छोड़ देना है। पहले तो आपको पहले फॉर्म फिलअप का बाद जो है आपको नोटिफिकेशन ध्यान में रखना है, उसके बाद में आप जो है इसका जो है मॉडिफिकेशन का विंडो के बाद ध्यान में रखिएगा, ठीक है। अब मेनली चीज़ें जो आपको यहाँ पे बताई गई है जूनियर इंजीनियर के लिए, मैं आपको थोड़ा सा जूम इन कर देता हूँ, if you can't able to see see देखिए guys, junior engineer depot material superintendent and chemical and metallurgical assistant के लिए जो पे स्केल रहने वाला है, इसका लेवल सिक्स का आपका पे स्केल रहेगा, ठीक है। सेंट्रलाइज एंड इनिशियल पे आपका थर्टी फाइव थाउजेंड फोर हंड्रेड, तो नियर अबाउट एक मोटा मोटा मान लेते हैं fifty five to sixty five thousand तक आपका इसका सैलरी रेंज करेगा, ठीक है, इनिशियली। एंड मेजर अगर आप यहाँ पे देख पा रहे हो गाइस, यहाँ पे एज जो है as on first of January twenty twenty four twenty twenty five तक, ठीक है, मतलब कि फर्स्ट जनवरी 2025 तक की जो आपकी मैक्सिमम एज होनी चाहिए, ठीक है, वो होनी चाहिए थर्टी सिक्स ईयर, और मिनिमम एज जो होनी चाहिए आपका एटीन ईयर, ठीक है। तो आपका जो ये क्राइटेरिया क्लियर हो चुका है एटीन से लेकर थर्टी सिक्स ईयर। अब इसके अंदर यहाँ पे बताया गया this includes a relaxation of three years in age beyond in a prescribed age limit as one time measurement measure due to the COVID nineteen pandemic. आपको पता है कोविड नाइन्टीन के चलते जो दो से तीन साल स्टूडेंट्स के वेस्ट हो गए, ठीक है, एकेडमिक्स के कारण, ठीक है, एकेडमिक्स के अंदर, तो उसका लिए आपको थ्री इयर्स का एज रिलैक्सेशन आपको दे दिया गया है as a one time measure, ठीक है। इसलिए आपका जो एज रिलैक्सेशन है गाइस वो आपका एक इसमें बढ़ चुका है, तो काफ़ी अच्छी बात हो चुकी है, ठीक है, कि वन टाइम आपको थ्री साल थ्री इयर्स का आपको एज रिलैक्सेशन मिल चुका है। टोटल नंबर ऑफ पोस्ट कितने गए जूनियर इंजीनियर के लिए seven thousand nine hundred and thirty four post है। ये आपका एक पॉइंट क्लियर हो चुका है यहाँ पे, ठीक है। वन बाय वन हम लोग थोड़ा सा धीरे से इस नोटिफिकेशन को पढ़ लेते हैं सो that आपको हर एक चीज़ है जो है क्लियरली समझ में आ सके, ठीक है। यहाँ पे बताया गया इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन में कि आपको नोटिफिकेशन प्रॉपर पढ़ लेनी है, ठीक है। And next point is candidates must ensure that they possess fulfill all the prescribed educational and technical qualification for the post on or before closing date of the submitting the application against CN. Candidates are waiting for final result prescribed education technical qualification are not eligible to apply. मतलब कि क्या बताया गया है, जितने भी एस्पिरेंट जो है फाइनल रिजल्ट्स का वेट कर रहे हैं, ठीक है, are not eligible to apply, ठीक है। एंड जो लास्ट डेट है आपका उसके पहले तक आपका जो है नोटिफ जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन है वो आपका कंप्लीट हो जाना चाहिए, यहाँ पे बताया गया है, ओके। इसके बाद में बताया गया है कि the candidates are required to go through the post parameter table annexure one and vacancy table annexure B. ये एनेक्सर वन और एनेक्सर बी में आपको जो है पोस्ट कौन से कौन से अकॉर्डिंगली आपको बाइफरकेट किया गया, ये आपको ध्यान में रखना है before applying through the online mode, right. आपको ऑनलाइन अप्लाई करने से पहले आपको ये एनेक्सर में प्रॉपर कितने पोस्ट है ये सारी चीज़ें देख लेनी है। इसके बाद में भी बताया गया, अब देखिए रेलवे जो है एक सेंट्रली, अगर ऑल्दो वो सेंट्रली ऑपरेट करता है, लेकिन इसके आरआरबी इसके जोन्स होते गए, ठीक है, जिसको हम लोग कहते हैं रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड जोन्स, अलग अलग जोन्स होते हैं, जैसे मुंबई जोन अलग हो गया, बाकी के जोन्स अलग अलग है। उसके लिए आपको जो है सिर्फ एक ही आरआरबी में और सिर्फ एक एप्लीकेशन ही आपको अप्लाई करनी है, यहाँ पे ऐसा एडवाइस किया गया। Each candidate is allowed to apply to only one RRB and only one common online application should be submitted by a candidate for all uh, for any or all of the modify, notified post as per their eligibility. Application should be submitted only through an any of the R- official RRB website listed in a para 15G below. The selection of RRB once exercised shall be final. एक बार आपने RRB चूज कर लिया, आपका जो जोन है आपका आप चूज कर लिया वो आपका फाइनल रहेगा। Application to more than one RRB will lead to the rejection of all the application. एक से ज़्यादा अगर एप्लीकेशन करते हो अलग अलग RRB जोन्स में तो आपका रिजेक्शन होगा, यहाँ पे क्लियरली बताया गया है। ओके, इसी के साथ में एक और पॉइंट आपका यहाँ पे बन जाता है guys, candidate possessing more than one minimum education qualification map to different online exam group can choose any one exam group provided he or she opted the post whose education qualification is mapped to the chosen exam group. मतलब कि क्या आपको एक से ज़्यादा आप एलिजिबल हो अलग अलग इसके लिए, यहाँ पे यहाँ पे बताया गया कि आप इसमें एक सिर्फ एक एग्जाम ग्रुप चूज कर सकते हो, ठीक है, और वो आपका एग्जाम ग्रुप के अकॉर्डिंगली आपको यहाँ पे आरआरबी जोन सेलेक्ट करना है, ठीक है। However this candidate should be would be eligible for all the opted post accordingly the chemical and metallurgical supervisor exam group 7 is mandatory for the level 7, ठीक है। तो उसके अकॉर्डिंगली मैं आपको ये जो कंप्लीट इन्फॉर्मेशन है आपको ये ध्यान में रखने रहेंगे, ठीक है, अप्लाई करते वक्त। अभी देखिए इसके अंदर बहुत छोटी छोटी चीज़ें होती है, अगर आपका फर्दर डाउट भी आता है तो आप हमसे पूछ सकते हैं कमेंट बॉक्स के माध्यम से, ठीक है। अभी हम लोग मूव ऑन करते हैं हमारा नेक्स्ट स्लाइड की ओर, ठीक है। यहाँ पे कुछ मेडिकल फिटनेस है गाइस, ठीक है। ये बात आपको ध्यान में रखनी रहेंगी कि आपको इसमें पर्टिकुलरली आई साइड आपको प्रॉपर चेक कर लेना है, ठीक है। Crucial date of the claim of S C S T O B C E W S status और any other benefit, fee concession, reservation, age relaxation where not specified otherwise will be the closing date of application of the online application, ठीक है। यहाँ पे क्या बताया कि जो आपका 29 अगस्त आपका जो फाइनल डेट है ये आपका एज अ फाइनल डेट माना जाएगा। आपके जो अदर एजुकेशन क्वालिफिकेशन हो गया या फिर आपका एज रिलैक्सेशन हो गया इसके बारे में। ओके, यहाँ तक आपका क्लियर हो चुका। ओके, और बाकी हम लोग मूव ऑन करते हैं हमारे नेक्स्ट की पॉइंट की ओर। अब देखिएगा यहाँ पे क्या बताया गया, मेडिकल फिटनेस ये भी आपको बताया गया है, age as on first of January 2025, 18 से 36 साल के बीच के आपका एज होना चाहिए इस एज तक, ठीक है, इस डेट तक। ये डेट आपकी क्रूशियल होती है गाइस, जरूर ध्यान दीजिएगा। जितने भी एस्पिरेंट्स इसके बीच में लाई करते हैं या फिर इसके जस्ट बाउंड्रीज पे लाई करते हैं तो उनको ये खास बात का आपको ध्यान में रखना है। पे ऑफ स्केल बताया गया है, mode of examination, pay of scale का तो हम लोग आपको बाद में बताएंगे कि कितना इन हैंड सैलरी रहता है करके, राइट। लेकिन एज ऑफ नो आप स्टेजेस ऑफ एग्जाम को ध्यान में रखिएगा। जितने भी न्यू कमर्स है, अभी इस साल ग्रेजुएटेड है, फ्रेश ईयर, फ्रेशली this year, ठीक है, या फिर प्रीवियसली, बताना चाहता हूँ इसमें दो स्टेजेस रहेंगे एग्जामिनेशन के। सीबीटी कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट हम लोग कहते हैं, followed by the document verification and the medical examination. मतलब कि आपका CBT 1 plus CBT 2 plus आपका जो है डीवी होगा प्लस आपका मेडिकल।
ठीक है, ये आपका कंप्लीट प्रोसीजर रहता है फॉर द सिलेक्शन, ठीक है। इसमें सारी चीज़ें proper one by one step by step होती है। यहाँ पे बताया गया है RRB wise shortlisting of candidate for second stage CBT shall normally be done at the rate of 15 times the number of vacancies that may increase or decrease as per the requirement of railway administration। मतलब बताया गया है जो RRB wise shortlist होता है, ठीक है, किसके लिए, सेकंड स्टेज CBT के लिए। जैसे आप मानो आपका CBT 1 हो चुका है, ठीक है, CBT 1 हो चुका, इसके बाद CBT 2 में कितने गुना जाएंगे बच्चे, ठीक है, 15 टाइम्स, 15 टाइम्स ऑफ what, जितने भी एडवर्टीजमेंट वैकेंसीज है वो उसके अकॉर्डिंगली, ठीक है। मान लो यहाँ पे 7394 है, उसके मल्टीप्लाइड बाय 15, ठीक है। तो ये बात आपको ध्यान में रखने रहेंगे। ओके, क्लियर है यहाँ तक? ओके, एक और चीज़ मैं आपको यहाँ पे इंपॉर्टेंट अपडेट बताना चाहता हूँ कि जो नॉर्मलाइजेशन होता है ये भी इसमें इंक्लूड होता है। आप देखिए मल्टीपल शिफ्ट्स में मल्टीपल प्लेसेस पे यहाँ पे इसके एग्जामिनेशन होती है, तो यहाँ पे नॉर्मलाइजेशन का भी यहाँ पे जो है किस तरीके से होता है आपको पैरा नंबर 14.1 एंड 14.2 में आपको बताया गया है। ओके, क्लियर है। नेक्स्ट is कि candidate should have their first mobile number, active mobile number, आपका ईमेल आईडी चाहिए। Okay, and mobile number change नहीं होगा, ईमेल नंबर भी चेंज नहीं होगा। तो आपको इसके बाद का ज़रूर खास बात से ध्यान में रखना गाइस, those candidate जिनके पास में अलग अलग मोबाइल नंबर्स होते हैं गाइस, इनको स्पेशली इस बात को ध्यान में रखना रहेगा। अब एक और चीज़, अभी तक काफ़ी सारे रिक्रूटमेंट एग्जामिनेशन में जो है स्टूडेंट जो है 1/4 ही निगेटिव मार्किंग कंसिडर करते हैं, ठीक है। तो आपको ये बात ध्यान में रखना रहेगा, यहाँ पे 1/3 जो है, ठीक है, हर सीबीटी में, ठीक है, कोई चाहे वो सीबीटी 1 हो चाहे सीबीटी 2 हो, उसमें आपका जो नेगेटिव मार्किंग 1/3 रहेगा, ठीक है, ये 1/3 रहेगा, ये बात आपको ध्यान में रखना रहेगा। ओके, इसके बाद में एप्लीकेशन किस तरीके से करना है, यहाँ पे दो पॉइंट नंबर 17 एंड 18 में बताया गया है। ओके, बैंड आइटम्स के बारे में बताया गया है, ठीक है, जनरल इंस्ट्रक्शंस है। ओके, वन बाय वन अब देखिए यहाँ पे स्पेशली बताया गया है the candidates who submit more than one sub application, ठीक है, will be summarily rejected and will be debarred from the all future examination of RRBs। तो ये बात काफ़ी इंपॉर्टेंट थी गाइस, बहुत बार बच्चे गलती कर बैठे, ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है। जो स्ट्रिक्टली उन्होंने मेंशन किया गाइस वही आपको करना है, अलग अलग जोन्स में आपको अलग अलग Applications आपको नहीं करने, सिर्फ single application should be entertain, ठीक है। उसके बाद हमारे पास पॉइंट आता है candidate should enter their father's name, date of birth recorded in matriculation, S S L C, S S L C certificate on और an equivalent certificate only. Okay, आपको जो डेट ऑफ बर्थ बताया गया उनका नाम, फादर्स नेम, आपके जो एसएससी के या फिर H S higher secondary school certificate के जो होता है उसके अकॉर्डिंगली आपको यहाँ पे नाम रखना है। ओके, डेट जो है डीवी की, सीबीटी की, वो आपको फर्दर पब्लिश कर दी जाएंगे। इसके बाद हम लोग मूव ऑन करते हैं, ठीक है।
पोस्टिंग के बारे में बताया गया है, ठीक है, free travel, train travel facility वगैरह बताया गया है, कौन से कौन से कैटेगरी के स्टूडेंट्स को अप्लीकेबल है, राइट। इसके बाद में हमारे पास जो आती है गाइस वैकेंसीज, ठीक है, तो यहाँ पे जो है इसमें मेडिकल स्टैंडर्ड जो है आपको ध्यान में रखना है, हर एक medical standard A three, B one, B two, C one, ये जो है इसमें प्रॉपर अलग अलग आपके जो होते हैं गाइस आई साइट्स आपके कंसिडरेबल रहते हैं, ठीक है। इसका मतलब क्या है, कुछ आपके मेडिकल स्टैंडर्ड जो होते हैं particular related to the eye sight, ठीक है, डिस्टेंस विजन, नियर विजन, इसको आपको ध्यान में रखना रहेगा। जहाँ पे पोस्ट के आगे A three, B one, B two, C one ये रहता है, तो सबसे पहले आपको आपकी जो आई साइट है प्रॉपर वो आपको विजन स्टैंडर्ड चेक करके आना है गाइस, एक प्रॉपर प्रिस्क्रिप्शन लेके आना है, और उस एप्लीकेशन के लिए उस आपको जो हम लोग कह रहे हैं कि उस पोस्ट के लिए क्या आप एलिजिबल हो या नहीं, उसको आपको पहले ही चेक कर लेना है, क्योंकि बहुत बार बच्चे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन तक अच्छी तरीके से कर ले लेकिन मेडिकल स्टैंडर्ड में फेल हो जाते हैं due to their eye vision. तो ये बात प्लीज़ आप नोट कीजिएगा। मेरा सबसे पहले सबसे अनुरोध यही रहेगा, सबसे रिक्वेस्ट यही रहेगी कि आपके सबसे पहले तो मेडिकल स्टैंडर्ड आप चेक कर लो, जो आई साइट है, डिस्टेंस विजन, नियर विजन जो है वो प्रॉपरली के प्रॉपरली आपका सूटेड है या उस नोटिफिकेशन के लिए, उस पोस्ट के लिए या नहीं करके। क्लियर है? अभी हम लोग मूव ऑन करते हैं हमारे पास में। अब देखिए आप ऑल ओवर इंडिया जो भी एस्पिरेंट्स इसके लिए अप्लीकेबल है, एज रिलैक्सेशन भी बताया गया है, ध्यान दीजिएगा, ठीक है, ओके ओके। यहाँ पे बताया गया है थ्री इयर्स का आपको एड्स एडिशनल मेजर दे चुका है, दिया जा चुका है कोविड नाइन्टीन पैंडमिक को कंसिडर करते हुए। अपर लिमिट जो है, ठीक है, लाइक एज ग्रुप जो बताया गया, देखिए जिसे अब देखिए ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये अब टेबल आप ध्यान दीजिएगा गाइस, ठीक है। एज ग्रुप जो है वो 18 टू 36 होना चाहिए, लेकिन इसमें भी कैटेगरिकल बाइफर्केशन होता है, जैसे ओपन और ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट के लिए, ठीक है, upper limit of date of birth not before, ठीक है, दो एक नाइनटीन एटी नाइन, ठीक है, ओबीसी के लिए क्या 1986 रहेगा, ठीक है, उसके पहले तक का नहीं चलेगा, ये डेडलाइन है आपकी। एससी एसटी के लिए दो एक नाइनटीन एटी फोर और बाकी सारे कैंडिडेट्स के लिए लोअर लिमिट जो है, ठीक है, नॉट आफ्टर, इसके बाद का जो डेट ऑफ बर्थ आपका नहीं होना चाहिए एक सात दो हज़ार सात के बारे में, समझ रहे हो, मतलब अपर लिमिट ये होगी मैक्सिमम, ठीक है, इसके पहले के नहीं चलेगी, ठीक है, और इसके बाद के नहीं चलेगी, ठीक है। तो ये आपका एक एज क्राइटेरिया का डिसाइड होता है, उसके अकॉर्डिंगली 18 टू 36 ईयर्स के बीच में आपके होने चाहिए, ठीक है, काफ़ी सिंपल है। यहाँ पे आपको बताया भी गया है, इनफैक्ट आपको एज रिलैक्सेशन की आपको S C S T, OBC, non criminal candidate के लिए जो बियॉन्ड प्रिस्क्राइब्ड जो मैक्सिमम, देखिएगा मैं बता देता हूँ, मैक्सिमम आपको एज रिलैक्सेशन कितना मिलने वाला है ये आपको यहाँ पे बताया जाता है, ठीक है। लाइक कंसिडरेबल आपका एस सी एस टी में तो आपको फाइव ईयर्स का है, ठीक है, ओबीसी में आपको थ्री ईयर्स का मिलता है, ठीक है, and ex service man, person with a benchmark disabilities, ठीक है, ठीक है, पीडब्ल्यूडी पीडब्ल्यूबीडी कैंडिडेट्स के लिए, ठीक है, यहाँ पे प्रॉपर आपके अकॉर्डिंगली आप ध्यान में रखिएगा इस, ठीक है, अलग अलग पोस्ट के लिए, अलग अलग कम्युनिटी कैटेगरीज के लिए जो है आपका एज रिलैक्सेशन यहाँ पे दिया जाता है। ये टेबल काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है, उसके पहले वाला जो आपको मैंने टेबल मेंशन किया that is also an important, okay. इसके बाद में जो होता है आपको इंपॉर्टेंट है कि आपका जो एजुकेशन, इसकी जो फीस होती है ये ध्यान दीजिएगा। यहाँ पे क्या बताया गया है, लाइक एग्जामिनेशन फीस है for all candidate except the categories mention in below serial number two, out of the out of this fee of 500 rupees on amount of 400 shall be refunded on duly deducting bank charges on appearing stage 1 CBT 1। ठीक है, CBT 1 क्लियर होने के बाद जो है आपको कुछ अमाउंट रिफंड मिलती है। ठीक है, टोटल फीस है 500। ठीक है, एंड कैंडिडेट जो बिलोंग करते हैं S C S T, ex serviceman, female, transgender, minorities, economically economically backward classes, EBC के लिए, ठीक है, तो उनके लिए टू फिफ्टी रुपीज़ फीस है। और fee of two fifty rupees shall be refunded duly deducting bank charges as applicable on appearing CBT 1। ठीक है, तो आपको टू फिफ्टी रुपीज़ रिफंड मिलने वाला है। ठीक है, The candidates who attend CBT 1, uh, uh, stage 1 CBT will get a refund of their examination fee as mentioned above। ठीक है, तो ये इसके अकॉर्डिंगली आपको रिफंड मिलने वाला है अगर आपका CBT 1 जो है क्लियर हो जाता है तो। ठीक है, तो ये का एक इंपॉर्टेंट बात हो चुकी है आपका, अगर अगर CBT 1 क्लियर होता है तो सम अमाउंट आपको रिफंड मिलती है। ठीक है, ओके, यहाँ पे इकोनॉमिकली बैकवर्ड क्लास के लिए भी कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन बताई गई है। इसके बाद let's move on to the refund of the examination fees those attending stage 1 CBT। ठीक है, all candidate must clearly mention, जब देखिए CBT 1 आपका क्लियर हो चुका है उसके बाद में जो आपको proper bank account, bank name, account holder name, ठीक है, IFSC code, ये आपको जब भी जैसे नोटिफिकेशन आता है उसके अकॉर्डिंगली आपको फिल कर देना है, आपको रिफंड आता है। ठीक है, and there will be no refund of examination fee for erroneous, incomplete और रिजेक्टेड एप्लीकेशन। उसके लिए आपको एप्लीके जो रिजेक्टेड एप्लीकेशन है उसके लिए रिफंड नहीं मिलने वाला है। ओके, इसी के साथ आपका वर्टिकल रिजर्वेशन है के बारे में इंपॉर्टेंट बताई गई है एंड हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन के बारे में की पॉइंट्स बताए। इसको आप डिटेल में पढ़िएगा गाइस, क्योंकि ये एक जनरलाइज नहीं है, आपके अकॉर्डिंगली आप इसको प्रेफर कर सकते हो, राइट। मूव ऑन करते हैं अभी हमारे नेक्स्ट स्लाइड्स के और। ठीक है, अब देखिए इसमें हमारे पास में जो है एक मेजर आती है सबसे पहले तो रिक्रूटमेंट प्रोसेस, उसके बाद में हम लोग सिलेबस भी देखने वाले हैं। ठीक है, रिक्रूटमेंट प्रोसेस में आपको बताया गया है candidate should apply only through the online mode through an official website of RRB। Candidate can apply to only one RRB and only one common application in order to the preference of or any all the other notified post. The selection of RRB once exercise shall be final. The application more than one RRB by the candidate will lead to the rejection of all the applications. ठीक है, जितने भी आप एप्लीकेशन करोगे एक RRB से ज़्यादा अगर आप अप्लाई करते हो तो रिजेक्ट हो जाएगा। ठीक है, ये बात काफ़ी इंपॉर्टेंट, मैंने बार बार इसके ऊपर एम्फेसिस कर रहा हूँ। सबसे पहले बात ये बात ध्यान में रखना होगा गाइस, आपके पहले आई विजन जो रहता है ये आपको सबसे पहले तो चेक कर लेना है, इसके साथ जो आपका मेडिकल स्टैंडर्ड है वो कौन से इसके लिए कौन से पोस्ट के लिए फिट होता है ये आपको क्लियरली पता होना चाहिए। ठीक है, यहाँ तक आपका इंपॉर्टेंट हो चुका, इंपॉर्टेंट बात हो चुकी। अभी हम लोग देखते हैं इसका रिक्रूटमेंट प्रोसेस। सबसे पहले आपका CBT 1 होगा, stage 1 computer based stage, computer based test, then रहेगा स्टेज 2 CBT 2, then उसके बाद medical verification, document verification and then medical examination होती है। ठीक है, इसमें भी क्लियर करना काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है गाइस, आपके पास सारे डॉक्यूमेंट्स प्रॉपरली है या नहीं, कोई भी फेक डॉक्यूमेंटेशन के साथ इसको अप्लाई नहीं कीजिएगा, मेरा रिकमेंडेशन रहेगा। अब देखिए CBT 1 का आपका क्या रहेगा, स्टेज 1 का आपको पैटर्न बताता हूँ। Stage 1 CBT common for all the notified post of this centralise employment news. इसके लिए सभी के लिए एक ही सेंट्रलाइज नोटिफिकेशन सेंट्रलाइज एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ के लिए एक ही सिंगल स्टेज आपका एग्जामिनेशन होगा, जिसका जो ड्यूरेशन है 1.5 आवर्स का, मतलब कि क्या, ठीक है, आप समझिएगा यहाँ पे 90 मिनट्स का, ठीक है, उसी का मतलब है 1.5 आवर्स का आपका एक C B T one test होगा, जिसमें टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस कितने हो गए गाइस, 100 क्वेश्चन हो गए, ठीक है। इसका भी पैटर्न मैं आपको दिखा दूँ। The stage one CBT of a screening of वो स्क्रीनिंग के लिए रहेगा and the standard of the question will be generally in conformity with the educational standard और the minimum technical qualification prescribe for the post. आपकी जो पोस्ट अप्लाई करे उसका जो बेसिक मिनिमम एजुकेशन क्वालिफिकेशन होता है उसके अकॉर्डिंगली आपका इसका एक क्वेश्चन रहते हैं guys. The normalise score of the CBT one stage exam shall be used only for shortlisting of the candidate for the stage 2 as per their merit, ठीक है। CBT 2 में जाने के लिए, ठीक है, CBT 2 में जाने के लिए सिर्फ स्क्रीनिंग होता है आपका CBT 1 में, ठीक है, CBT 1 test इसी के लिए आपका लिया जाता है, ये बात आप आपको बताइए। Candidate who are shortlisted for CBT 2 awaiting the reservation benefit of the community PWD and ex-serviceman shall continue to be considered only against that community of subsequent stages of the recruitment process. ये एडिशनल पॉइंट बताया गया है। नेक्स्ट इज कि the question will be of the objective type, MCQ based आपको क्वेश्चंस रहने वाला है गाइस, ठीक है, और जिसमें मल्टीपल चॉइसेस रहेंगे और उसमें अंदर अलग अलग सब्जेक्ट्स होते हैं। अब वो सब्जेक्ट्स कौन से कौन से आपको मैं दिखा देता हूँ, देखिएगा। सबसे पहले तो मैथमेटिक्स में आपको सिलेबस बताया गया है, राइट, जिसके अंदर हमारे पास नंबर सिस्टम, बॉडमास, डेसिमल्स आते हैं, ठीक है, L C M, H C F, ratio proportion, percentage, mensuration, time and work, time and distance, simple and compound interest, profit and loss, algebra, geometry, trigonometry रहेगा, elementary statistics, square root, age calculation, calendar and clocks, pipes and cistern, ये चीज़ें रहेगी, ठीक है। इसके बाद में जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग में analogy, alphabetical and number series, coding decoding, mathematical operation, syllogism, jumbling, Venn diagram, data interpretation, sufficiency, conclusion and decision making. उसके बाद में हमारे पास में जो है जनरल अवेयरनेस के टॉपिक के क्या क्या चीज़ें रहती है guys, current affairs, Indian geography, culture and history of India including freedom struggle, Indian polity and constitution, Indian economy, environmental issues and concerning India and the world sport, general scientific and technological development. तो जनरल अवेयरनेस में काफ़ी आपका करंट अफेयर्स भी इंक्लूड होता है गाइस, स्टैटिक जी के भी आता है। एंड इसके बाद आता है हमारा जनरल साइंस, किसके अंदर हमारा आता है physical and physics, chemistry and life science up to the tenth standard of CBSE syllabus. CBSE syllabus के टेंथ स्टैंडर्ड तक के जो सिलेबस में आपको physics, chemistry and life sciences के क्वेश्चंस रहते हैं, उसके अकॉर्डिंगली आपको एमसीक्यू बेस्ड आपको क्वेश्चंस आपको पूछ जाएंगे, ठीक है। यहाँ तक क्लियर हो चुका। फर्स्ट सीबीटी क्या रहने वाला है, थर्टी क्वेश्चन रहेंगे आपके मैथमेटिक्स के, 25 क्वेश्चन रहेंगे जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग के, 15 क्वेश्चन अवेयरनेस और 30 क्वेश्चन आपके जनरल साइंस। ऐसे टोटल 100 क्वेश्चन रहेगा, टाइम रहेगा आपको 90 मिनट्स। क्लियर है, ये तो हो चुका आपका सीबीटी वन। ओके, अब आपको मिनिमम परसेंटेज मार्क्स जो आपको बताया गया एलिजिबल होने के लिए, इसके अलावा भी आपका कट ऑफ लगता है गाइस, लेकिन आपको ओपन से अनरिजर्व कैटेगरी से तो आपको मिनिमम 40% लाने हैं, ईडब्ल्यूएस के लिए तो 40% मिनिमम लाने हैं, इसके बाद का जो भी कट ऑफ रहेगा उसको भी आपको क्लियर करना रहेगा। लेकिन अगर आप कहते हो 39% मिला तो आउट ऑफ द 100, वो आपको एलिजिबल नहीं कंसिडर करेंगे for the second stage CBT.
अब रही बात आपकी आती है सेकंड स्टेज सीबीटी के बारे में। यहाँ आपके बताया गया कि the short listing of a candidate of the second stage CBT shall be based on the normalise marks obtained by them in the stage one CBT exam. जितना भी आपको सीबीटी वन में आपको मार्क्स मिलेगा गाइस, उसके अकॉर्डिंगली आपको शॉर्ट लिस्ट कर दिया जाएगा for the second stage CBT. उसका जो ड्यूरेशन रहेगा आपका वो रहेगा 120 मिनट्स का, टोटल क्वेश्चन रहेगा 150 क्वेश्चन, ध्यान दीजिएगा। ओके, ये बात आप अभी से मैं बता देता हूँ सेकंड स्टेज सीबीटी में, ओके, आपका जो सिलेबस है ये आपको यहाँ पे मैं मेंशन कर देता हूँ, ठीक है, वन बाय वन। ओके, अब देखिए टोटल जो आपके पास टाइम है वो टू आवर्स का टाइम रहेगा, 150 क्वेश्चंस रहेंगे, ठीक है। सिलेबस जो है आपका जो टेक्निकल का रहेगा वो एज पर आपका जो पोस्ट रहता है या फिर आपका जो मिनिमम क्वालिफिकेशन है इस पोस्ट के लिए जेई के लिए, उसके अकॉर्डिंगली रहने वाला है। अब मैं आपको ये बताता हूँ, जनरल अवेयरनेस इसके अंदर भी रहने वाला है, knowledge of current affairs, Indian geography, culture and history of India including the freedom struggle, Indian polity and constitution, Indian economy, environmental issues and concerning India and the uh, world sport, general scientific and technological development etcetera. तो वही आपका जनरल अवेयरनेस रहता है कि सभी चीज़ें आपको पूछी जाती है, रैंडम चीज़ें आपको देखने को मिल सकती है इसके अंदर, ठीक है। ऐसा डिफाइडेड डिसाइडेड नहीं था कि दो क्वेश्चन आपके स्टैटिक करेंगे। इसके अकॉर्डिंगली हम लोग अब देखिए आने वाले टाइम के अंदर हम लोग जो आपके सी बी टी वन का प्रीवियसली पैटर्न रह चुका है उसके अकॉर्डिंगली एनालाइसिस करके आपको उसके अकॉर्डिंगली आपको क्वेश्चन प्रोवाइड करेंगे कि कौन से कौन से क्वेश्चन आपका वेटेज ज़्यादा रहता है या फिर कम रहता है, ठीक है। तो उसके आपको चिंता करने की जरूरत नहीं है। हमारा दूसरा भी एप्लीकेशन है Capituts, उसके चैनल को भी आप सब्सक्राइब करके रखिएगा सो that आप सीबीटी वन को अच्छी तरीके से क्लियर कर सको, then आप सीबीटी वन में सीबीटी टू के लिए आप प्रिपेयर करो। Physics and chemistry up to tenth standard तक रहेगा सीबीएसई सिलेबस के accordingly. Basics of computer and application, ठीक है, इंपॉर्टेंट है, ध्यान दीजिएगा guys. Basics of computer and application की बात की जाए, architecture of computer, input and output devices, storage devices, networking, operating system like Windows, Unix, Linux, MS Office, various data representation, internet and email, website and web browser, computer viruses, इसके बारे में कंप्लीट आपका बेसिक कंप्यूटर एंड एप्लीकेशन का भी टॉपिक इसके अंदर इंक्लूडेड है, जिसमें 10 क्वेश्चन रहने वाले गाइस, ध्यान दीजिएगा 10 क्वेश्चन आपको रहेंगे, ठीक है। Basics of environment and pollution control के बारे में भी आपको यहाँ पे सिलेबस में बताया गया है सीबीटी टू के अंदर, ठीक है, जिसमें हमारे पास adverse effect of environmental pollution, control strategies, air, water and noise pollution आता है, then effect and control, waste management, ये चीज़ें आपको यहाँ पे बताई गई है, राइट। एंड then हमारे पास टेक्निकल एबिलिटीज़ में आप जो अगर मान लो आप इलेक्ट्रिकल से बिलोंग करते हैं तो आपके हंड्रेड क्वेश्चन जो है, अब देखिए टेक्निकल में आपको हंड्रेड क्वेश्चन मिलते हैं, ठीक है, ओके, वो आपका एज पर द आपके जो क्वालिफिकेशन है उसके अकॉर्डिंगली पूछे जाएंगे। लेकिन आपको पंद्रह क्वेश्चन जनरल अवेयरनेस, दस पंद्रह question physics and chemistry, ten question आपको कंप्यूटर एंड एप्लीकेशन करेंगे, टेन क्वेश्चन जो है आपके पॉल्यूशन कंट्रोल के ऊपर पूछे जाने वाले हैं, ओके। ये बात आपको ध्यान में रखना रहेगा गाइस, ओके।
क्लियर है यहाँ तक आपका? टोटल आपका टाइम रहेगा 120 मिनट्स फॉर अ 150 क्वेश्चन, ठीक है। तो आपको less than minute for a question आपको मिल रहा है, क्लियर है। इसके बाद में जो वर्चुअल कैलकुलेटर भी आपको देखने को मिलेगा। अब देखिए कैलकुलेटर अलाउड है लेकिन वर्चुअल कैलकुलेटर रहेगा आपको स्क्रीन के ऊपर आता है गाइस सेकंड स्टेज में, ठीक है। तो ये बात काफ़ी अच्छी है आपके लिए। ऑल्दो आपके पास क्या कैलकुलेटर लेके नहीं जा पा रहे हो लेकिन वो आपके स्क्रीन पे अवेलेबल रहेगा फॉर डूइंग द कैलकुलेशन। अब देखिए आपको जो है डिसिप्लिनरी यहाँ पे बताया गया, देखिएगा डिसिप्लिन मैपिंग टेबल्स, ठीक है। तो एग्जाम ग्रुप अगर आपकी बात करो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। सर मैं कौन से आ, इसमें फॉर्म फिलअप करूँ, मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। आपको बता देता हूँ, one second, like this table one पे यहाँ पे बताया गया है, ठीक है। अगर आप mechanical engineering, production engineering, automobile, manufacturing, mechatronics, industrial machining, tools and machining, tools and die making, combination of any of the sub stream, ये इसके कॉम्बिनेशन भी रहा तो आपका एग्जाम ग्रुप रहेगा मैकेनिकल एंड अलाइड इंजीनियरिंग। इसके बाद let's move on to the electrical engineering, ठीक है। अब देखिएगा Electrical Engineering का जो ग्रुप है वो Electrical Engineering है या फिर combination of the sub stream of the basic stream of electrical engineering, electrical and power, electrical and electronics, तो जिसमें इलेक्ट्रिकल वर्ड आता है और इलेक्ट्रिकल के साथ अलाइड अलग अलग जो स्ट्रीम्स आते हैं उसका जो ग्रुप रहेगा इलेक्ट्रिकल एंड अलाइड इंजीनियरिंग, उसके लिए भी कोई चिंता करने की जरूरत नहीं। इसके बावजूद भी अगर आप डाउट है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, ठीक है। इसके बाद में था इलेक्ट्रॉनिक्स। अब देखिए इलेक्ट्रॉनिक्स वाला ग्रुप की बात कर रहे थे, ठीक है। तो इलेक्ट्रॉनिक्स ग्रुप के अंदर जो है हमारे पास में इंक्लूड होते हैं, तो वो बात आप ध्यान दीजिएगा कि आपको जो यहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक्स वाला जो ग्रुप है, अब देखिए electronics, instrumentation and control engineering, communication हो गया, computer science and engineering, computer engineering, computer science, information technology और इसके कॉम्बिनेशन आपका इलेक्ट्रॉनिक्स एंड अलाइड इंजीनियरिंग का जो ग्रुप यहाँ पे बन के आता है। ये बात आपको ध्यान में रखना रहेगा। सिविल के लिए combination of civil, BSc in civil of three year duration, आपको सिविल एंड अलाइड इंजीनियरिंग में आपका एग्जाम ग्रुप यहाँ पे फिट होता है, ठीक है। यहाँ पे क्या आपको एजुकेशन क्वालिफिकेशन मांगा गया है, three years diploma in engineering और बैचलर्स डिग्री इन इंजीनियरिंग और टेक्नोलॉजी। आपका डिप्लोमा भी हुआ तो चलेगा, बैचलर्स बी बीटेक हुआ तो भी चलेगा यहाँ पे, क्लियर है, ठीक है। ये बात आपका इंपॉर्टेंट थी गाइस, ये एग्जामिनेशन का जो टेबल था ये काफ़ी इंपॉर्टेंट था, ओके। इसके बाद में टेबल थ्री में बताया गया डिग्री और its equivalent chemical technology from a recognise unit, इसके लिए जो एग्जाम ग्रुप अलग है, ठीक है। केमिकल एंड मेटलर्जिकल सुपरवाइजर के लिए आप इसको पढ़ सकते हो गाइस, ठीक है। बीएससी केमिस्ट्री एंड फिजिक्स के लिए सीएमए ग्रुप रहेगा आपको यहाँ पे बताया गया, ठीक है। ये था इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन गाइस, इसमें किस तरीके से नॉर्मलाइजेशन होते हैं ये भी आपको बताया गया है, किस तरीके से अप्लाई करना, आपका जो फोटो का साइज जेपेग में होना चाहिए, कौन से कलर से आपकी साइन होने चाहिए, ठीक है, वो आपको अच्छी तरीके से पढ़ लेना है। इसका नोटिफिकेशन आपको ऑलरेडी मैंने मेंशन करा दिया। अब इसमें आरआरबी की वेबसाइट से अलग अलग, ठीक है, चेन्नई, एम अजमेर, बेंगलुरु, भोपाल, भुवनेश्वर, बिलासपुर, ठीक है, कोलकाता, मुंबई, रांची, प्रयागराज, तो इसके लिए अलग अलग जोन्स है, लिस्ट ऑफ आरआरबी की वेबसाइट्स है, उसके अकॉर्डिंगली आपको अप्लाई करना है। आपको सबसे पहले तो किसके कितने वैकेंसीज है, कौन से इसमें आप एलिजिबल हो और कौन से इसके लिए आप अप्लाई करना चाहते हो, तो ये बात, क्योंकि वो आगे चल के चेंज नहीं होगा, ये आपको ध्यान में रखना रहेगा। और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के टाइम ये सारी चीज़ें आपको अप्लीकेबल रहेगी, ये आपको भी नोटिफाई करके दिए चुका है ऑलरेडी नोटिफिकेशन में, ठीक है।
इंपॉर्टेंट है गाइस। इसके कंप्लीट जो एनेक्शर्स वगैरह है, कौन से कौन से सेल्फ डिक्लेरेशन है गाइस, ये भाई आप इस नोटिफिकेशन में देख सकते हो, ठीक है। काफ़ी इंपॉर्टेंट अपडेट हो चुके गाइस अभी तक की जो फुल नोटिफिकेशन है। अब देखिए इसमें स्पेशली मैं बता देता हूँ गाइस, ठीक है, सिलेबस जो है, ठीक है, सिलेबस बताया गया है, ठीक है, बेसिक कॉन्सेप्ट है, circuit law, magnetic circuit, AC fundamental, measurement and measuring instrument, electrical machine, synchronous machine, generation, transmission, distribution, estimation and costing, utilization of electrical energy, ठीक है, एंड बेसिक इलेक्ट्रॉनिक्स। ये आपका इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग का जो ग्रुप है गाइस, इसके लिए ये आपको सिलेबस बताया गया है। एंड अगर आप ये कंप्लीट सिलेबस सीबीटी टू की, अब देखिए सीबीटी वन तो काफ़ी सारे स्टूडेंट बट ऑब्वियस से तैयारी करोगे, लेकिन आपको सीबीटी टू क्लियर करना होगा तब जाके आपको जॉब मिलने वाली है। इसके लिए आप जो है मैं एक नोटिफाई करता हूँ गाइस, आपको RRB JE का 2024 का गाइस आप इस कोर्स को आप ज्वाइन कर सकते हो जो सीबीटी टू के लिए एज पर द सिलेबस जो अभी आप, आपको मैंने बताया उसी सिलेबस के अकॉर्डिंगली ब्रीफ थ्योरी, एमसीक्यू और कॉन्सेप्ट के साथ हमने इसको डेवलप किया गया। इसका इंट्रोडक्टरी ऑफर जो है आपको सिर्फ ट्रिपल नाइन रुपीज़ के अंदर डेडिकेटेड एक्सटेंडेड वैलिडिटी के साथ आपको मिलने वाला है। इसका कूपन कोड ध्यान में रखिएगा, कूपन कोड है आपका RRB JE. इस कूपन कोड को आप लगा के इसको ट्रिपल नाइन रुपीज़ में आप इसमें एनरोल कर सकते हो गाइस। इंट्रोडक्टरी हमने इसका ऑफर सेट करके रखे सो that aspirant इसको ज्वाइन कर सके। स्पेशल खास बात यह है कि इसके लिए हम लोग डेडिकेटली जल्दी से जल्दी आपका डेडिकेटेड व्हाट्सएप ग्रुप फॉर्म करेंगे, जिसके अंदर हम लोग आपको सीबीटी टू तक के एग्जामिनेशन तक की हम लोग आपको एक मेंटरशिप प्रोवाइड करने वाले हैं, वो भी फ्री में। ई बुक मिलने वाला है आपको रिवीजन में, और वीडियो रिकॉर्डेड कोर्स आपका है, ये सारे सेशन आपको टाइम टू टाइम मिलेंगे। अभी तो हमने यहाँ पे रिकॉर्डेड कह के रखा है, लेकिन हम लोग इसके अंदर जो है अगर यहाँ पे ज़रूरत पड़ी तो हम लोग इसके अंदर लाइव भी इंपॉर्टेंट आपके लिए मेंटरशिप प्रोग्राम आपके लिए लेके आने वाले, मेंटरशिप सेशंस हम लोग इसके अंदर लेने वाले, सो that आपके आने वाले तैयारी के कोई भी इसमें बाधा ना हो। Three D power plant based session भी हमने इसके अंदर इंक्लूड करके रखे, काफ़ी इंटरेस्टिंग और इंपॉर्टेंट कोर्स है जो आपका सिलेबस यहाँ पे बताया चुका है गाइस, ठीक है। ये कंप्लीट सिलेबस जो है हम लोग हम लोगों ने इसके अंदर ही ये सिलेबस जो है इंक्लूड करके रखा है। सारे सेशन आप अभी से देख सकते हो सो that आपकी सीबीटी टू की भी तैयारी अभी से हो सकती है और आने वाले समय में काफ़ी अच्छी तरीके से प्रैक्टिस करके आप इस एग्जामिनेशन को क्लियर कर सकते हो। क्लियर है? तो ये था कुछ इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन। अभी हमारे पास जो है बाकी सिलेबस भी है वो आपको यहाँ पे मैंने बता दिया है गाइस, ठीक है। सिलेबस फॉर इलेक्ट्रॉनिक्स है, syllabus for mechanical and allied engineering group, ठीक है, जेई के लिए, ओके। इसके बाद में लाइक अगर हम लोग syllabus for CMA exam group के लिए यहाँ पे बताया गया है, ठीक है, मेटालर्जिकल है, अलग अलग है गाइस, तो आप देख सकते हो। इसके बाद में हमारे पास पोस्ट पैरामीटर्स भी है, ठीक है। और कौन से कौन से पोस्ट के लिए कौन से कौन से आपके मेडिकल स्टैंडर्ड्स है, आप इस एनेक्सर नंबर ए में, ठीक है, जूनियर इंजीनियर वर्क्स के लिए इसका जो डिपार्टमेंट है वो आता है इलेक्ट्रिक इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट प्रोडक्शन यूनिट में, ठीक है, मेडिकल स्टैंडर्ड कौन से होने चाहिए, मिनिमम एजुकेशनल क्वालिफिकेशन भी आपको यहाँ पे मांगा गया है, ये भी बात आप ध्यान में रखिएगा, ठीक है। ये कंप्लीट नोटिफिकेशन आप एक से दो दिन के अंदर अच्छी तरीके से पढ़िएगा, ठीक है। यहाँ पे वैकेंसी टेबल है, ठीक है, प्रॉपर ये अहमदाबाद के है, अजमेर का है, बेंगलुरु का है, उसके बाद में भोपाल की बात करते हैं, भुवनेश्वर, देन बिलासपुर, ठीक है, इसके बाद में चंडीगढ़, चेन्नई, गोरखपुर, उसके बाद में गुवाहाटी, जम्मू एंड श्रीनगर, कोलकाता रीजन के लिए, मालदा रीजन के लिए, मुंबई रीजन के लिए आप बात करना चाहते हो तो देखिए जूनियर इंजीनियर इलेक्ट्रिकल के लिए जो है यहाँ पे टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज है फोर्टी, थर्टी फाइव, सिक्स, ऐसे बाइफरकेटेड होती है अलग अलग डिपार्टमेंट्स में। ओके, तो ये आप आपके आरआरबी जोन्स के अकॉर्डिंगली, जैसे हमारे पास थर्टीन हंड्रेड सेवेंटी सेवन है मुंबई रीजन में, तो आप, आप आपके जोन्स के अकॉर्डिंगली आप इसमें अप्लाई कर सकते हो। कंप्लीट नोटिफिकेशन जो है हमने बता दिया गाइस आपको, ठीक है। इसके अलावा भी अगर आपको कुछ क्वेरीज होती है गाइस, ठीक है, तो आप हमसे कम्युनिकेट कर सकते हो थ्रू द कमेंट बॉक्स, ठीक है। तो ये जो कंप्लीट नोटिफिकेशन है ये आपको अच्छी तरीके से पढ़ लेना है। सबसे मेजर आपको एक चीज़ बताना चाहता हूँ गाइस, आपको जो नोटिफिकेशन है, ठीक है, वन बाय वन जो है अच्छी तरीके से पढ़ के आपको जो है, ठीक है, पढ़कर अच्छी तरह समझ कर ही आपको इसका फॉर्म फिलअप करना है गाइस, क्योंकि इसमें जल्दबाजी में बहुत बड़ी मिस्टेक्स होती है अगर और मिस्टेक्स होती है और आपको रिपीट रिपीट फॉर्म फिलअप करना रहता है, जो मैं आपको एडवाइस बिल्कुल भी नहीं करूँगा, ठीक है। कोई भी आपको क्वेरीज आती है तो हमसे कम्युनिकेट कीजिए कमेंट बॉक्स के माध्यम से। अगर आपको कोर्सेज ज्वाइन करने में कोई आपको हेल्प चाहिए तो seven seven four one zero six three six six three इस नंबर पे आप Whatsapp भी कर सकते हो, सो that आपको मैं टाइम टू टाइम वहाँ पे गाइड करते रहूँगा और क्वेरी जो भी होती है आपकी वो आपको मैं रिजॉल्व करा दूंगा, ठीक है। आपको क्या करना होगा, इस चैनल को Electrical Engineering MCQs और Capituts के दोनों हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना है गाइस, सो that आपको सीबीटी वन और सीबीटी टू की तैयारी करने इंपॉर्टेंट अपडेट, इंपॉर्टेंट सेशन आपको टाइम टू टाइम मिलते रहे। अगर आपको कोई भी क्वेरी रहती है तो वो भी हम लोग वहाँ पे सॉल्व करते हैं। सो गाइस, इस अपडेट को आपके दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। हमने संपूर्ण जो जानकारी थी सिलेबस की, इसके बारे में, इसके आगे आने वाले भी अपडेट्स में आपको और इंपॉर्टेंट बताने वाला चीज़ें वो भी आपको ध्यान में रखना रहेगा, ठीक है। तो आपको ये सारी जो जानकारी है गाइस, ये आपको ध्यान में रख के आपके दोस्तों के साथ भी शेयर करनी है, ठीक है। कोई भी आपको एडिशनल की पॉइंट्स अगर आपको नहीं समझ में आता तो उसको नोटिफिकेशन डाउनलोड करके अच्छी तरीके से पढ़ लेना गाइस। तीस तारीख से इसका फॉर्म शुरू होने वाला है, अच्छी तरीके से आपको अप्लाई करना है, तैयारी शुरू करनी है और अगर आपका डेडिकेटेड सपना है RRB JE में लगने का तो आप उसको ज़रूर पूरा कर सकते हो guys. I wish you all the best for this recruitment guys, have a nice day. मिलते भी हमारे नेक्स्ट सेशन में जल्दी से जल्दी।